नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Renuka Creation में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लाई हूँ हैंगिंग टॉवेल। इसे मैंने बनाया है बिल्कुल ही फ्री। आप अपने घर में रखे हुए किसी भी कपड़े को, कपड़ा कॉटन का होना चाहिए। यहाँ देखिए हमने एक पैजामे को यूज़ किया है, इसे मैंने बीच से कट कर लिया है। आप कट करके दोनों पीसेस को अलग कर लें, आप स्टिच से काट लें। देखिए यहाँ पे मैंने दो पैजामे के पैर को दो पीसेस में डिवाइड कर लिया है। अब इसे मैं बीचे बीच बीच से कट कर रही हूँ, तो ये चार पीस हो गए। अब फ्रेंड ऊपर वाले दो पीसेस को एक साथ अटैच करना है और नीचे वाले दो पीसेस को एक साथ अटैच करना है। तो देखिए अटैच करने के लिए हम यहाँ पे चुन्नट लगाएंगे इस तरह से। ये फर्स्ट पीस हो जाएंगे और बगल वाले सेकेंड। अब इसे जोड़ने के लिए हमने यहाँ पे पीस लिया है, ये 10 सेंटीमीटर लंबा और 5 सेंटीमीटर चौड़ा है। ठीक है फ्रेंड्स, इसे देखिए हमने इसे डबल फोल्ड कर लिया। अब हाफ में हमें ये सारे चुन्नट को इस तरह से एडजस्ट करना है। इस साइड वाले को सेकेंड, दूसरे वाले साइड में आप इसे अटैच कर लें। तो देखिए इस तरह से हमें इसकी स्टिचिंग करनी है। एक साइड में हमने इसकी स्टिचिंग कर ली है और जो छोटे वाले पीसेस हैं बीच वाले, इसे हमने हाफ बचा के रखा है। तो देखिए इसकी स्टिचिंग थोड़ा सा संभल के करें तो बहुत अच्छी स्टिचिंग आ जाएगी फ्रेंड्स। देख लीजिए इसके चारों साइड हमें सिलाई लगा लेनी है। इस तरह से ऊपर पलट कर सिलाई लगाने के बाद कुछ इस तरह से दिखेंगे। देखिए इसकी बैक साइड। अब हमें क्या करना है, इसे फोल्ड कर लेना है बीचों बीच। अब इसे इस तरह से हमें फोल्ड करने के बाद Scissors से इसके सेंटर में हमें कट कर लेना है। कट कर ले कट करने के बाद देखिए इस तरह से छोटी सी होल बनेगी और हमें थोड़ी सी छोटी डोरी बनानी है। जैसे घर में आप नाड़ा भी बोलते हैं इसे। इसे बनाकर हमें इस तरह से इसमें इंसर्ट करना है बीच में, ताकि हम इसे हैंग कर सके कहीं भी। और देखिए फ्रेंड्स, इसे हमें इस तरह से अंदर डाला और यहाँ पे हमें स्टिच लगा लेना है। ये आप टू टाइम्स इसमें स्टिच लगाएं ताकि ये मजबूत हो जाए अच्छे से। तो यहाँ पे हमें इस तरह से इसकी स्टिचिंग कर लेनी है। और देखिए दोनों पीसेस बिल्कुल अलग हैं आपस में। तो अब मैं आपको इसको स्टिच करके दिखाती हूँ। और देखिए ये बनकर अब रेडी हो गया है, बिल्कुल मुफ्त फ्रेंड, इसमें आपकी कोई खर्च नहीं लगेगी और इसे हम हैंड इस तरह से यूज कर सकते हैं, हाथ पोंछ सकते हैं इसमें। और ये बहुत ही यूजफुल आइटम है, इसे आप ज़रूर बनाएं। Thank you.